Welcome to math class channel. हम क्या कर रहे हैं, इन फोर इक्वेशंस को सॉल्व कर रहे हैं और ये Multi Step Equations है। कोई भी इक्वेशन इनमें वन स्टेप में सॉल्व नहीं होगी, मल्टी स्टेप्स में होगी। तो हम यहाँ पर इक्वेशन को राइट कर लेते हैं। फर्स्ट इक्वेशन, फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है नेगेटिव एट है और यहाँ पर इक्वल टू माइनस ब्रैकेट में हमारे पास एक्स प्लस फोर है। तो क्या करेंगे, एक्स वेरिएबल है, सबसे पहले तो देखो वेरिएबल एक्स है, उसकी वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो क्या करेंगे, यहाँ पर ये नेगेटिव साइन है और यहाँ पर ब्रैकेट है, हम क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई करवा देंगे इधर भी और इधर भी। साइन मल्टीप्लाई कैसे होगा, तो साइन मल्टीप्लाई इस तरह से होता है कि यहाँ पर प्लस है, ठीक है, कोई साइन नहीं है तो प्लस है, प्लस माइनस माइनस हो जाना है और यहाँ पर फोर का फोर आ जाना, sign multiply plus minus minus. ये समझ लो साइन मल्टीप्लाई हो जाते हैं जब ब्रैकेट के बाहर माइनस होता है, या ये समझ लो बाहर माइनस होना अंदर साइन चेंज हो जाने हैं, माइनस है अंदर साइन प्लस का था, साइन चेंज होके माइनस आ गया, प्लस का था साइन चेंज होके माइनस आ गया, अगर माइनस होता तो वो साइन चेंज होके प्लस हो जाता। सिंपल इतना समझ आ गया। उसके बाद हमने क्या करना है, उसके बाद हमने ये करना है, एक्स वेरिएबल है उसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो एक्स को हम यहाँ पर ले आते हैं। और आपको पता है जब भी कोई टर्म राइट से लेफ्ट साइड या लेफ्ट से राइट साइड पर जाते हैं उसका साइन चेंज हो जाता है। यहाँ पर नेगेटिव है, यहाँ जाके पॉजिटिव हो गया। फिर ये नेगेटिव एट को यहाँ पर ले आते हैं, इसका साइन चेंज हो जाएगा, ये नेगेटिव है इधर आके पॉजिटिव हो गया, ये नेगेटिव फोर आ जाएगा। एट में से फोर को माइनस करेंगे तो फोर आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ गई फोर, ये आंसर आ गया। इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं। क्या इक्वेशन है, ट्वेल्व है इक्वल टू माइनस फोर है, ब्रैकेट में माइनस सिक्स एक्स है और माइनस थ्री है। तो यहाँ पर हमारे पास ट्वेल्व का ट्वेल्व आ जाएगा, माइनस फोर है, यहाँ पर कोई साइन नहीं है, इसका क्या मतलब है, इसने मल्टीप्लाई हो जाना है इसके साथ भी इसके साथ भी। तो नेगेटिव फोर ने नेगेटिव सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई होना है तो four six time twenty four आ जाएगा और साइन भी मल्टीप्लाई हो जाना है, माइनस माइनस प्लस लिखना तो लिख लो, अदरवाइज रहने दो, एक्स का एक्स आ जाना है। और क्योंकि हमें पता है जहाँ पे कोई साइन नहीं होता वहाँ पे प्लस का होता है। फोर ने थ्री से भी मल्टीप्लाई हो जाना है, फोर थ्री टाइम ट्वेल्व आ जाना है और माइनस माइनस प्लस आ जाना है। ठीक है, जब हमने मल्टीप्लाई किया साइंस भी मल्टीप्लाई हो गया, four six time four six को फोर को सिक्स सिक्स से मल्टीप्लाई करवाया ट्वेंटी फोर एक्स आ गया, माइनस माइनस प्लस, फोर को थ्री से करवाया ट्वेल्व आ गया और माइनस माइनस प्लस हो गया। या सिंपल ये समझ लो साइन माइनस का बाहर अंदर साइन चेंज हो गया, माइनस का है साइन चेंज हुआ, माइनस से प्लस माइनस से प्लस, जिस तरह भी अंडरस्टैंड करना आप कर सकते हो। फिर क्या करना है, वेरिएबल ट्वेंटी, वेरिएबल तो एक्स है उसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो इसको इधर ले आओ इस टर्म को, तो यहाँ पर आके इसका साइन चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव ट्वेंटी फोर एक्स है इधर आके negative four twenty four x हो जाएगा। जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था नेगेटिव फोर तो यहीं से लिया, ये इधर आया तो उसका साइन चेंज हो गया। सेम यही टर्म यहाँ से यहाँ पर आई, इसका साइन चेंज हो गया, ये वाला ट्वेल्व यहीं पर है, इसका साइन चेंज नहीं होगा, इसका होगा, ये ट्वेल्व इधर से इधर लेके आते हैं तो ये नेगेटिव हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर पॉजिटिव है। ये नेगेटिव ट्वेंटी फोर एक्स है और ट्वेल्व में से ट्वेल्व को माइनस करेंगे ये तो ज़ीरो हो गया।
अब क्या होगा, एक्स ये है, ज़ीरो है, नेगेटिव ट्वेंटी फोर इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, इधर आके डिवाइड हो जाना है, ज़ीरो को ट्वेंटी फोर से डिवाइड कराएंगे, नेगेटिव ट्वेंटी फोर से ज़ीरो ही आ जाएगा, एक्स की वैल्यू ज़ीरो आ गई। ठीक है, एक ये सिचुएशन होती है जब एक्स की वैल्यू ज़ीरो आ जाती है, एक ऐसी सिचुएशन होती है नो सोल्यूशन जिसमें कहते हैं, उसमें ये होता है हमारे पास कि वेरिएबल की वैल्यू फाइंड करनी होती है ना, तो वही हमारे पास ज़ीरो हो जाता है। एक ये है ना कि वेरिएबल की वैल्यू ज़ीरो, जब भी हमारे पास अभी भी वही सिचुएशन आई कि वेरिएबल की वैल्यू ज़ीरो होगी तो उस कंडीशन में ज़ीरो है, और जब वेरिएबल ही हमारे पास कैंसिल आउट हो गया, ज़ीरो हो गया, तो उसकी कंडीशन में नो सोल्यूशन है, क्योंकि वेरिएबल की वैल्यू ज़ीरो नहीं है, वेरिएबल ही कैंसिल हो गया, उस कंडीशन में नो सोल्यूशन लिखना है आपने। ओके, समझ आ गया। तो यहाँ पर वैल्यू ज़ीरो आ रही है एक्स की, वेरिएबल तो है, उसकी वैल्यू ज़ीरो आ गई, इसमें नो सोल्यूशन नहीं आना। ठीक है, अब थर्ड क्वेश्चन को यहाँ पर हम राइट करते हैं इक्वेशन को, और हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। Fourteen equal to negative P minus eight है, ये भी सिंपल है, इस जैसा है ऊपर जैसा जैसे हमने ये फर्स्ट में किया था। डिफरेंस ये है, यहाँ पर नेगेटिव साइन था, यहाँ पर नहीं है, बाकी वही सिचुएशन हमारे पास है। अच्छा जी, क्या करेंगे, साइन को सॉल्व कर लेंगे, माइनस है यहाँ पर, साइन प्लस है तो प्लस माइनस माइनस हो जाना है, और यहाँ पर माइनस है, बाहर माइनस साइन है तो माइनस माइनस प्लस हो जाना, सिंपल साइन चेंज हो जाना है। यहाँ पर प्लस है तो साइन चेंज होके माइनस हो गया, माइनस है साइन चेंज होके प्लस हो गया। अच्छा, अब आपने क्या करना है, वेरिएबल पी है, इसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो पी को इधर ले आते हैं लेफ़्ट साइड पर, यहाँ पर इसका साइन नेगेटिव है, इधर आके पॉजिटिव हो गया, ये इधर ले आते हैं, यहाँ पर इसका साइन कोई नहीं है तो पॉजिटिव है, यहाँ पर आके नेगेटिव हो गया, यहाँ प्लस का एट का प्लस एट आ गया। फोर्टीन में से एट को माइनस करेंगे, प्लस माइनस होता, माइनस से साइन कौन सा आता है जो बिगर टर्म के साथ होता है, तो फोर्टीन में से एट को माइनस करते हैं, हमारे पास सिक्स आता है तो हम सिक्स लिख लेते हैं। ठीक है, और साइन कौन सा आएगा जो बिगर टर्म के साथ है, तो बिगर टर्म फोर्टीन है कि एट है, फोर्टीन है, उसका माइनस है तो माइनस आ गया, तो पी की वैल्यू माइनस सिक्स आ गई। अब जो है लास्ट इक्वेशन, इसको भी यहाँ पर राइट करते हैं और सॉल्व कर लेते हैं। हमारे पास क्या है, माइनस है ब्रैकेट में सेवन माइनस फोर एक्स है और इक्वल टू नाइन है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हम ये करेंगे कि बाहर माइनस है, जैसे यहाँ पर हमने माइनस को किया था ना सॉल्व, सेम यहाँ पर भी किया था, यहाँ पर भी कर लेते हैं। बाहर माइनस है, अंदर साइन चेंज हो जाना है, प्लस से माइनस हो जाना, और ये माइनस है तो साइन चेंज होके प्लस हो जाना, या साइन मल्टीप्लाई कर लो, प्लस माइनस माइनस और माइनस माइनस प्लस। अब तो समझ आ गया होगा आपको। वेरिएबल एक्स है तो उसकी वैल्यू फाइंड करनी है तो इस टर्म को यहीं पे रहने देते हैं, इस टर्म को यहीं पे रहने देते हैं। ये वाली जो टर्म है नेगेटिव सेवन इधर आके पॉजिटिव सेवन हो जाना। यहाँ पर अब हमने क्या कर लेना, नाइन और सेवन को प्लस कर लेना तो हमारे पास सिक्सटीन आ जाना है, और यहाँ पर सिक्सटीन है, फोर इधर एज ए प्रोडक्ट है, इधर आके डिवाइड हो जाना। सिक्सटीन को फोर से डिवाइड करेंगे तो फोर आ जाएगा, एक्स की वैल्यू क्या आ गई, फोर आ गई। तो इस तरह से ये सॉल्व हो गया। अब ये कंप्लीट सोल्यूशन आप नोट कर सकते हो, ये फर्स्ट का है, ये सेकंड क्वेश्चन का है, ये थर्ड का है और ये फोर्थ का है।
ठीक है, ये कोई भी ऐसी इक्वेशन नहीं थी जिसको हम वन स्टेप में सॉल्व कर लेते, सारी Multi Step Equations हैं। ओके, समझ आ गया। मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं जिनमें मैंने इक्वेशंस को सॉल्व करना सिखाया हुआ है। आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाओ, वहाँ पर आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video, take care.